अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम है आप सबका मेरे कुकिंग चैनल Taste Infinite में। आज हम बनाने जा रहे हैं Shadiyowali chicken की ग्रीन ग्रेवी, जो बहुत ही टेस्टी बनती है। हम अक्सर सोचते हैं कि इसकी रेसिपी क्या होगी, तो आज हम वही रेसिपी देखने वाले हैं। अगर मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, Subscribe करें। तो चलते हैं प्रोसेस की तरफ। अब मैंने यहाँ पर लिया है कढ़ाई में ऑयल दो टेबलस्पून। अब हम इसमें प्याज तल लेते हैं, जो मैंने मोटा मोटा काट लिया है, जो करीब दो कप जितना है। इसको हमें तब तक तलना है जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें डालते हैं कैश्यू दो टेबलस्पून। इसको भी हम दो मिनट के लिए इस तरह से भून लेते हैं। फिर हम इसमें डालते हैं ये हरी मिर्च, जो करीब मैंने दस लिए हैं। अगर आप बहुत तीखा पसंद करते हैं तो आप दो मिर्ची और ज़्यादा डाल सकते हैं। इसको भी हम तल लेते हैं। फिर मैंने लिया है यहाँ पर खसखस दो टेबलस्पून। अब हम फिर लिया है मैंने आ, काली मिर्च, साबुत काली मिर्च करीब दो टेबलस्पून। अब इन्हें हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस दो मिनट के लिए और भूनना है बस। देखिए अब ये भुन चुके हैं। अब हम गैस को ऑफ़ करते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाए तब हम इसे मिक्सर जार में शिफ्ट कर लेंगे। देखिए अब ये ठंडा हो गया है। अब हम इसे जार में डाल लेंगे इस सारे मिक्सचर को। अब हम इसे आ, पहले कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसमें डालेंगे ये हरा धनिया, करीब एक बंच लिया है मैंने। अब हम इसे सबको मिलाकर अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। अब मैंने लिया यहाँ पर लिया है कुकर में ऑयल करीब फोर टेबलस्पून। फिर इसमें मैंने डाला है ये जिंजर गार्लिक पेस्ट। यहाँ पर मैंने जिंजर लिया है करीब थ्री टेबलस्पून और गार्लिक लिया है वन एंड हाफ टेबलस्पून। अब हम इसे अच्छी तरह से तल लेंगे। इसे हमें तब तक तलना है जब तक इसका कच्चापन दूर हो जाए। देखिए इस तरह से यहाँ पर मैंने फ्लेम हाई पर रखा है। इसको अच्छी तरह से हिलाते हुए अब मैंने भून लिया है। देखिए हमारा मसाला अच्छी तरह से भून गया है। मैंने यहाँ अब यहाँ पर लिया है ये लौंग चकले का पाउडर करीब आधा टीस्पून। अब इसको भी हम तल लेंगे। अब इस टाइम पर यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। फिर मैंने यहाँ पर जो हमने मसाला पीस कर रखा था वो सारा मैंने डाल लिया है।
इसको भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे दो मिनट के लिए। देखिए इस तरह से ये भुन चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी दही करीब एक कप। ख्याल रखें कि जब आप इसमें दही ऐड करें तब गैस का फ्लेम लो पर रखें, क्योंकि कभी-कभी दही फट सकता है। अब इसको भी हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ नमक करीब दो टीस्पून, या फिर या फिर आप अपने हिसाब से नमक डाल सकते हैं। अब इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लें। फिर मैंने यहाँ पर लिया है चिकन, ये करीब दो किलो है, विथ स्किन है। इसे भी मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर कर धो कर लिया है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। देखिए इस तरह से। अब हम यहाँ पर चिकन को भी इस मसाले में भून लेंगे दो मिनट के लिए, इस तरह से ढक्कन लगाकर। मैंने यहाँ पर विजिल नहीं लगाया है। अब हम इसमें डालेंगे टोमेटो प्यूरी करीब दो कप। अब इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लें। देखिए इस तरह से। बस टोमेटो प्यूरी इतना काफ़ी होगा। अब हम इसमें पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पर करीब एक ग्लास जितना पानी लिया है, क्योंकि अब चिकन में भी पानी निकलेगा तो इतना पानी काफ़ी है। अब हम इसे ढक्कन लगाकर पकाएंगे दो विजिल के लिए। देखिए दो विजिल आ चुके हैं। दो विजिल आने के साथ ही आप सारे प्रेशर को निकाल कर ढक्कन को खोल दें, क्योंकि चिकन बहुत ही जल्दी गल जाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो tablespoon vinegar. Vinegar add करने के बाद हम इसको ढककर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर थोड़ी देर और पका लेंगे। अभी पाँच मिनट हो चुके हैं। अभी हमारी ग्रेवी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। ये रोटी के साथ, नान के साथ, पराठे के साथ और सेवियों के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर Subscribe करें। Thank you.